यूपी में अगले तीन दिन के लिए आंधी तूफान और बारिश का अलाट दो जून तक के लिए मौसम विभाग में दीचे अतामनी गर्मी से मिलेगी राहा स्वागत है आपका एबीपी गंगा देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ आस्था कौशिक लॉकडाउन 4 खत्म होने वाला है अभी कोई नहीं जानता कि लॉकडाउन 5 का क्या होगा अब तक जितनी बार लॉकडाउन बढ़ाने का फैसला हुआ उतनी बार रियायते मिली कभी ट्रेन चली कभी बाजार खुले कभी शराप की दुकाने खोली गई लेकिन धार्मिक स्थल बंद रखने का फैसला बरकरार रहा कई पूर में कई तोहार आए आकर चले भी गए लेकिन धार्मिक स्थल तब भी नहीं खुले आप धर्म गुरुओं ने सरकार से धार्मिक स्थलों को खोलने की मांग की है ये पेशकर्श भी की है कि सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन किया जाएगा अब सवाल ये है कि क्या ये सही समय है धार्मिक स्थल खोलने का एक रिपोर्ट देखे कुरुणा ने बंद कराए स्कूल, अस्पताल और मधुशाला है कुरुणा से गिर गया उद्योगों, फैक्टरियों, दुकानों का शटर कुरुणा के काले बादल में ठख गई दुनिया लॉक्डाउन में थम गए बड़े बड़े देशों के पहिए घरों में लॉक्डाउन हो गए सबा सौ करोल डू करीबों मस्दूरों की छिन गई रोजी रोटी कोरुणा संकट के बाद भी उठने लगी धार में किस्तल खोलने की आवाज लॉक्डाउन की रियायतों से जिन्दगी लॉटने लगी पटरी पर बड़ा सवाल क्या आ गया है धार में किस्तल खोलने का समय और इससे पर आज हक की है हमारी खास चर्चा है और विशेश महमान भी हमारे साथ जुड़ चुके हैए आए सबसे आपका इंट्रचिन करा देते हैं С.S. नकवी जी हमारे साथ है इस वक्त स्लामिक स्कॉलर है प्रियंका राना हमारे साथ जुड़ गई है सोशल अक्टिवस्ट हैं पंडित राम प्रकाश शास्त्री हैं हिंदू धर्म गुरू मौलाना खालेद रशीत फिरंगी महली साब हैं मुस्लिम धर्म गुरू दीपी का उपाध्याए धर्माचारे भी हमारे साथ जुड़ गई हैं आप सभी मेमानों का बहुत-बहुत स्वा की गई है आपको लगता है कि जिस तरह से एक के बाद एक लॉक्डाउन देश में हुए हैं कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं आपको लगता है कि क्या ये धर्मिक किस सालों को खुलने का सई समय है लेगे पहले जो मैं आपके चैनल के जरीये से आवाम को शुक्रिया अदा करता हूँ कि पिछले सत्र साल में उसे पिछले सत्र दिनों में जिस तरीके से अवाम ने लॉकडाउन पर अमल करते हुए तमाम कम्मूनिटीज के लोग अपने अपने अबादतगाहों में इन सतर दिनों में नहीं गए हैं और आप देखें तो पूरे रमजान पर और एद में जिस डिसिप्लिन का मुझाहरा किया गया है लॉकडाउन के डूल रेगुलेशन और अलमा की अपीलों पर तमाम लोगों ने अमल करके कोई भी मजजिद नहीं गए और यही चीज तमाम कम्मूनिटीज ने भी फॉलो की हैं अब सभी को मालूम है कि इस बीमारी का कोई इलाज नहीं है कोई वैक्सीन नहीं है सिर्फ और सिर्फ प्रिकॉशन ही इसका इलाज है तो लहाज़ा हमें और आपको इस वक्त जो तीस दरकार है वो यह कि इन प्रिकॉशन के साथ खुदा अल्ला भगवान इश्वर के शरण में जहीं जा करके दूआ का सहारा लेना होगा इस वजे से हम लोगों ने गौर्वर्मेंट से यह अपील की है तो इसको हम लोग इन्शालला पूरी तरीके से फॉलो करेंगे मतलब आपके कहने का मतलब यह है कि प्रिकॉशन रखें ध्यान रखें आप ये भी मान रहे हैं कि ये टफ टाइम है पूरे देश के लिए लेकिन रूल्स रेगुलेशन कुछ बनाए जाने चाहिए पंडित राम प्रकाश शास्त्री जी कि आप इस बात का समर्थन करते हैं कि धार्मिक स्थलों को आप फोला जाना चाहिए आप मेंसे किसी के टीवी सेट का वॉल्यूम इस बढ़ा हुआ है मेरी रिक्वेस्टे प्लीज आप उसको बंद कर दीजे वरना आपकी आउडियो साफ नहीं आएगी जी पंडित राम प्रकाश शी अब आपकी प्रशन का उत्तर देता हूँ जी अभी जो आपने पूचा कि क्या ये सही समय है तो मेरा इस पर इस पस्ट विचार ये है कि प्रमात्मा तो सरवत्र है हरी व्यापक सरवत्र शमाना प्रेम ते प्रकट होई में जाना भगवान हर जगह है जहां भी आप भगव प्रवानट करेंगे. उनको है किसी ने किसी रूप में आपके पास मदद करने आएन do करते हैं सवाल का जवाब. क्योंगि इतना सारा गैस पानल हमारे सांते बाद के बाद में लोगों की शिकायत रह जाती है कि हमें मौका नहीं मिला है जी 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 मेरा ये मानना है कि अभी कुछ समय तक क्योंकि ये विमारी बढ़ रही है तो धार्मिक अस्तल चाहे मंदिर हो चाहे मस्जिद हो चाहे गुरुद्वारे हो अभी सरकार फिलाल इनको ना खोले तो मैं समस्ता हो कि सब के लिए ये सुरक्षित रहेगा मतब आपका मत है कि फिलाल धार्मिक स्थलों को नहीं खोला जाना चाहिए वहाँ पर भिड़ लगती है और उससे संक्रमन फैल सकता है क्योंकि प्रमात्मा तो सरवत्र है आप जिस प्रकार से अभी आराधना कर रहे हैं ठीक है ठीक है शास्त्री जी मैंने आपकी बात सुनी एसेस नकवी हमारे साथ हैं आपका क्या मानना है जिस तरह से राशीट फिरंगी महली जी कह रहे हैं कि कुछ रूल्स रेगलेशन के साथ खोला जाना चाहिए आपको लगता है कि नमाज पढ़ने के लिए इबादतगा जाना जरूरी है उन्होंने जो भी सोच समझ के फैसला लिया है धर्मिस्तानों को ना खोलने का तो ये हमारे हित्मे है ये बीमारी है और लोगों का जहन शायद थोड़ा बीमारी से मौलाना साहब का हटा है यहां पर और जहन बीमारी से नहीं हटना चाहिए हमें इस वक्त धर्मिस्तानों क के पार पहुंच चुका है 1,73,000 से जादा मामले भारत में सामने आ चुके हैं और यूपी की बात करूँ तो 7,445 मामले सामने आ चुके हैं और फिर भी मौलाना राशित फिरंगी महली जी कह रहे हैं कि प्रिकॉशन्स या रूल रेगुलेशन्स बनाएं और उसके साथ इनको को खोल दिया जाए क्यों नहीं बिल्कुल नहीं खुलना चाहिए इस समय तो बहुत राशित जिस बात कर दे रहा हूं मैंने बाशुरू में बात कही कि जिस डिसिप्लिन का मुझाहरा पूरे रमजान भर और यह जिसमें लाखों की पबलिक इदगाहों में मस्जिदों में जमा होती है सबने पूरे डिसिप्लिन का मुझाहरा करते हुए सिफ चार से पाच लोंगों नहीं नमाजें अदा की हैं और सेम चीज बखिया प्लेसे और बाशिप और बखिया कम्मूनिटीज के लिए भी हैं मार्केट्स खोल दिये गए हैं आफिसे खोल दिये गए हैं औ देश के लिए जरूरी है आप मार्केट का दिक्र कर रहे हैं उनका एक एक नौमी पहलू है लेकिन उसी बात को एसेस नकवी जी ने भी कहा और पंडित राम गाण शात्री जी भी कह रहे हैं कि कूजा के लिए या इबादत के लिए किसी इमारत मंदिर या पर मस्जिद में दिए जाना जरूरी है। वो तो घर में भी हो सकती है, कहीं भी हो सकती तुरी है। और वहाँ इसी लिए इंशान गाहों को बनाया जाता है। सबसे पहले हैं निश्यत रूप से लेकिन धर्म जो हमारे मंदिर हैं मैं मंदिरों तक बात को केंद्रित रखूंगी मैडम हमारे मंदिर अध्यात्मिक शक्ति का केंद्र हैं ऐसे में भीड इखटे नहीं होने देना चाहिए यानि सामुदाइक कारिक्रम कराने की सामुदाइक आयोजन कराने की कोई भी अनुमती नहीं मिलनी चाहिए लेकिन पांच टाइम की आरती है भगवान का भोग है शयन है उत्थापन है कम से कम इस सब के लिए सेलेक्टेड लोगों को कुछ चुनिंदा लोगों को मंदिर जाकरके सेवा करने की अनुमती मिलनी चाहिए सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखे हां यह बात बार-बार कहूंगी भीड नहीं होनी चाहिए और फाल जी जिस बात मंदिर हमारे जो आध्यात में क्यू आम लोगों को छूट देकर मंदिर भेजा जाना सही है प्रियंका राणा आप से में तटस्त व्यूपॉइंट जाना चाहूंगी यहां पर दोनों तरफ से लोग है ऐसे भी लोग हैं जो मान रहे हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखते वे छूट दी जानी चाहिए औ अगर हम पूरी दुनिया ने कोई अगर तीस संजी है तो वो यह संजी है कि मंदिर मस्जित की राज़गी पी छोड़ करके अगर हम लोग ऑस्पितल और फुल्कॉलोजिस बनाएं तो शाय जेश के लिए और पुरी दुनिया के लिए यह एक जो विकास का बहुत बड़ा क कर ले रोते हुए बच्चे को हताया जाए तो क्यों जो आज इतने गरी मजदूर बच्चे रो रहे हैं आप जानते हैं कि कोवेंट 19 की वज़ए से कितनी मौते हो रही है कितना पुरा देश की मौमी डाउं जा रही है उसमें आप मंदल मस्ज़गी ना करें मैं कहते हूं क कि अभी इतना जरूरी नहीं है भगवान आप कहते हैं हर कंकन में मौजूद है हर घर में मौजूद है आपके दिल में मौजूद है इतना सब कुछ आप लोग जानते हैं उसके बावजूद आप ये जिद कर रहे हैं तो उस पुरे वेज के लिए कितना नुक्षान लेकिन देपिका जी उसके पीछे अभी राशिट जी ने दलील दी है कि लोग लॉक डाउन में परिशान हो चुके हैं कई बार जैसे मांसिक डिप्रेशन के भी शिकार हो रहे हैं तो वहां जाकर उनको अच्छा लगेगा उनको अच्छा लगेगा मन की शांती के लिए जा का है मंदिर आध्यात्मिक केंद्र हैं कि अधिए कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं ऐसे में किसी सहरे के आवश्यक्ता पड़ती है और इस बात को कोई भी किसी भी शेत्र का हो इश्वर की सत्ता सर्वों पर यह सब सुईकार करते हैं रात्थना करना नहिए नोगों के एकत नहीं होने दिया जाए किन्त पांचों समय की सेवा जो है वहां पर महंत, पंडित, जिनकी भी जिन्मेदारी होती है, वो मंदिर के परिसर में हिरे वहीं पास में रहते हैं, वह उस काम को कर रहे हैं, लेकिन सवाल यहां कों लेकर, वहम खे mitad के सही है, राशेत झी, यहां पर दिपिका राणा बता रही है कि पूरी दुभी दुनिया स बिलकुल ही घला थे, पूरी दुनिया में आप देखनेंगें, पहले सौदी अरब में भी जितने भी मस्जिदें थी सब बंद थी, सब धीरे धीरे कलके खोली जारी है, पूरे आप वेस्टेन कंट्रीर्ज में देख लीजिए, जितनी भी मंदिर मस्जिद चर्चिज हैं सब बित सर्टेन लिमिटेशन वे सर्टेन रूल संड रेगुलेशन उनको खोलने की पर्मिशन दे दी गई है और इन इबादत गाहों से हमारे मुल्क में के कोने कोने में बड़े इतादाद में लोगों ने सोशल सर्विस भी की है खाना भी ब है हम तो मार्केट भी बंद कर दिये कि मार्केट में भीड़ोगी यह कोई पयमा नहीं है आप करनाटक में देख लें आप वेस्ट-पैमाने में देख लेए प्लेस आव वसजिवनों ने पहले से खोलने का अइलान कर दिया इसलिए कहा गया है इसलिए तो यह सवाल उठाय और आप चाहते हैं कि पूरे देश में ऐसा इंप्लिमेंटेशन हो जाए इसके अलावा इसके अलावा कोई भी पॉब्लिक गैदरिंग इन प्लेसे और वर्शिप में ना होनी जी जाए जो बड़ी जगहां हैं वहां पर आप 50 लोग को परमिशन देजिए जो छोटी जगहां चाहिए वहां से 20 20 25 लों को परमिशन देजिए शाजी के लिए अपने परमिशन दी है और चीजों के लिए आपने परमिशन दी है पिर तो ठीक है दिपिकर आओ फिर स्कूल परमसे में क्या दिक्कत है कि जब सब कुछ खुली रहा है यहां भी कूछ लोगों की संध्या न जै बिल्कुल और जिस तरी के लिए बाते कर रहे हैं इनको समझने नहीं आरहा है आप वो डोनेशन के लिए बात करें कि फूड क्या लगाए जा रहे हैं। पूड़े दिन के लिए आध भादे शलक और रोका जा जाते हैं तो जिन्मेधारी ले लीजे आप लोग अपने उपर जिम्मेदारी के जिए हम लोग जिए जडार में ने किस्थार है उसके स्थों गुर्ण को भी आशी को बिमारी प्रशा होता है तो आच के उपर सड़ी से तड़ी सरदाव होने चाहिए इसा डिक्लेरेशन करेंगे आप यारंटी दे सकते हैं सोशल डिस्टेंसिंग का पारण वो जंता करेगी यह सब बेबुनियाद बातों का हम यहां जवाब देने के लिए नहीं बैठे हुएं जो लॉजिकल बात है वो कि यह जितने भी आप जिम्मेदारी नहीं देना चाहते हैं जब कुछ हो जाएगा तो आप तरकारों पर फोग दीजेगी तरकार ने एक्शन नहीं दिया बताएगे बौला ना राशी जी तब कुछ कर कारों पढाशर होगा जब लोग मधुशाला जाते हैं सोचल डिस्ट के लोगा जब सोचल डिस्टेंसिंग का पालन मधुशाला में हो सकता है बाजार में हो सकता है आप जोड़ करके कह रही है वहां किस तरह की सोशल डिस्टेंसिंग देखी गई जब उन्हें खोला गया था वो तरहीं मैं अपसे मैं आपसे कुछ और पूछ रही हूं वही जंता देश की वही जंता जो बाजार जाते समय जो बस और ट्रेंड में सफर करते समय जो सड़क प पालन कर सकती है क्या वो जंता सिर्फ धर्म के नाम पर मूर्ख बन जाती है क्या धर्म के नाम पर सिर्फ एक भेड़चाल बन जाती है मैं ये लोगों से पूछना चाहती हूं सारी सारी पावंदिया सिर्फ धर्म के खाते में क्यों आती है एक तरफ हम कहते हैं इसे हर विक कर सकते हैं कि हम धर में कि पूजा करें ऐसा जरूरी नहीं हमने पूरे नवरात रही किया मैं अब भाधा है कि मंदित राम प्रकार शास्त्रीजी को भी तर्धी को करते हैं और भगवान तो कंकरन में हैं हर घर हैं और जो अध्यात्मिक शान्ति के लिए या पूजा पाठ ग लिए या मोक्षं मार के लिए पूछ निकल कर जाना ही लोगों को अस्ली पूनिए देगा क्या मंदिरों में जाकर पूजा करना या अब गाहँ में जाकर वहां पर प्रेयर्स करना वही असली शांती देगा और नहीं, किसी भी प्रकार से नहीं, पहले ही आपको बता चुका हूँ, और अभी भी हमारे देश की जितनी भी माताई हैं, बहनी हैं, भाई हैं, बुजरुग हैं, सब ने इस देश के कल्यान के लिए, सभी धर्म के लोगों ने, अपने घर में बैट करके भगवान की आरदना क हैं, प्रमात्मा का संबन्द होता है, वो स्रधा और भाव से होता है, तो हमारी स्रधा कहीं भी, हम घर भी एक मंदिर है, वहां बैट करके निरंतर ये परात्ना करें की परमपिता, परमेश्वर, ये जो महामारी का समय है, और हरभार में, लोगों ने पूझा के सान्न भी वहाँ बैटकर पूजा अर्चना कर सकते हैं लेकिन एक बात मैं और कहना चाहूंगा अब निश्यतुरूप से नकवी जी आप ये बात राशिट जी को कैसे समझाएंगी कि इबादत तो घर में भी हो सकती है नमाद तो घर में भी पड़ी जा सकती है उससे उसका कोई जो है क कि किताब में किसी लिखा नहीं किसी भी धर्म की किताब में ये नहीं लिखा है कि नमाज जाके किसी एक ही जगा पे होगी एक ही इमारत में हो सकती है अगर ऐसा ही इसलाम में हमारे लिखा होता शरे में ऐसा ही लिखा होता कि नमाज पढ़ना मस्जिद में ही जरूरी है मस् जिदे अकसा जाना पड़ता क्योंकि हमारे इमामों ने, हमारे अल्माओं ने, हमारे निभी थे, उन्होंने नमाज वहीं अदा करी थी और नमाज अदा करने का ये बीमारी से हम लड़े, पूरी आलम इंसानियत इस वक्त एक बीमारी से लड़ रही है, ना कि हम एक दूसरे से लड़ रहे हैं, ऐसे वक्त में हम आप इस तरह की बाते नहीं कर सकते हैं, और फिर मैं ये समझती हूँ, कि ऐसे समय में लोग राजनी पात लोग, दस लोग, क्यों जरूरी है? कि प्रेजन सिच्वेशन में ये फीजबिल है, कि जहां और चीज़े खोली जा रही है, वहाँ जो सोशल डिस्टेंसिंग के नौम है, मास का मसला है, नंबर ओफ परसिंग के लिमिटेशन के साथ, अगर अगर अबादतगाहें खोली जा सकते हैं, तो उसमें को लगता है, हैं अगरे फिसलो को सब को खोल दिया जाए, फिर तो लोग कहेंगेिशन क्यों बंदै, उनको खोल दिया जा जाए, फिर गैंगे ऍालूं की अगर मसला समझ नहीं नहीं है तो हम आपको समझा नहीं सकते हैं नहीं जी जिटने भी जीतने भी इबादत गाहें सब बंद कर दिया सब लोग घरों पर इबादत करते हैं इतनी लोग लेकर बैठ जाती है लेकिन एक चोटे से ब्रेक के लिए हमें आ रुखना होगा लेकिन ब्रेक पर जाने से पहले आपको याद दिला दे कि मोधी सरकार दो आज अपने कारेकाल का एक साल पूरा कर चुकी है और ABP गंगा पर आज शाम 7 बजे से राद 11 बजे तक नॉन स्टॉप आप देखिए मोधी स्पेशल